हेलो फ्रेंड्स, आज हम घर में आसानी से मिलने वाले ingredients से सिंपल biscuits बनाएंगे। इसे बनाना आसान है, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। biscuits बनाने के लिए बाउल में हम 1 कप Maida लेंगे। उसमें हम आधा कप रवा और 1/4 कप शुगर पाउडर मिलाएंगे। चुटकी भर नमक डालेंगे। 1 चम्मच जीरा मिलाएंगे। उसमें हम 1/4 कप Malai मिलाएंगे। अच्छी तरह मिक्स करेंगे। आटे में फिस्ट शेप आने तक मिलाएंगे। अभी आटे में थोड़ा थोड़ा करके पानी डालते हुए डो बनने तक मिक्स करें। डो बनकर तैयार हो गया है। डो को ढककर 15 मिनट तक रेस्ट देंगे। रेस्ट के बाद हम डो को छोटे छोटे हिस्सों में बांटेंगे। डो का एक हिस्सा को लेकर हम रोल करके चपाती शेप बनाएंगे। कटर से हम फ्लावर शेप्स में काट लेंगे। फोर्क की सहायता से हम शेप्स में छेद करेंगे। अभी हम शेप्स को गरम तेल में धीमी आंच पे डीप फ्राई करेंगे। biscuits गोल्डन ब्राउन कलर के फ्राई हो जाने पर निकाल लेंगे। स्वादिष्ट biscuits तैयार हो गए हैं। इसे आप स्टोर करके रख सकते हैं। आप इस biscuits को ज़रूर बनाइए और अपने परिवार के साथ आनंद लें। आपको मेरी यह रेसिपी अच्छी लगी है तो इसे दोस्तों के साथ शेयर करें और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.